तो आज बाप दादा बोले, मीठे बच्चे, अवगुणों को निकाल, साफ दिल बनो, सच्चाई और पवित्रता का गुण धारण करो तो सेवा में सफलता मिलती रहेंगी। बाप, टीचर, सतगुरु तीनों ही बातें आ गई। अवगुणों को निकाल, साफ दिल बनो, सच्चाई और पवित्रता का गुण धारण करो तो सेवा में सफलता मिलती रहेंगी। प्रश्न, तुम ब्राह्मण बच्चों की कर्मातीत अवस्था कब और कैसे बनेगी? जब लड़ाई का सामान पूरा पूरा तैयार हो जाएगा तब तुम सब की कर्मातीत अवस्था, फिर भी बाबा ने कहा है नंबरवार बन जाएंगी। अभी तो रेस चल रही है। कर्मातीत बनने के लिए पुरानी दुनिया से बुद्धि निकल जानी चाहिए। शिव बाबा जिनसे तुम्हें 21 जन्मों का वर्षा मिलता है, बस उनके सिवाय दूसरा कोई भी याद न आवे। पूरा पूरा पवित्र बनना है। गीत है आज का, मुखरा देख ले प्राणी। बाबा की शिक्षाएं और उन शिक्षाओं को याद करते स्वयं को अंदर ही अंदर देखें, चेक करें और जो बाबा ने कहा है उसको धारण करने का विशेष अटेंशन। जब के बेहद का बाप मुखरा देख ले प्राणी जरा दर्पण में, जब के बेहद का बाप बच्चों को मिला है और बच्चों ने पहचाना है, अब हर एक महसूस करते हैं हम कितना पापात्मा थे और अब कितना पुण्यात्मा बनते जा रहे हैं। बाबा ने कहा है जितना जितना श्रीमत पर चलेंगे उतना जरूर बाप को फॉलो करेंगे।
बच्चों के आगे तो यह चित्र भी है, एम ऑब्जेक्ट का चित्र है ना हमारे सामने। और दिलवाला मंदिर भी पूरा यादगार है। अबू में दिलवाला मंदिर गीत भी गाते हैं, ओ दूर देश के रहने वाले आए देश पर आए। अब ये पुराना देश, पुराने शरीर में बाप आए हैं। बाप स्वयं कहते हैं ये पुराना देश है। अभी पुराना अर्थात पुराना भी है और पराया भी है। पराया किसका? रावण का। तुम भी पराये देश अथवा रावण राज में बैठे हो। भारतवासी पहले पहले राम राज में थे, इस समय पराये अर्थात रावण राज में है। शिव बाबा तो ये सब विचार सागर मंथन नहीं करते। बाबा हमें डिटेल में बताते हैं, ये विचार सागर मंथन तो ब्रह्मा ही करके तुम्हें समझाते हैं। जैसे ये जो जैनी लोग हैं, क्या समझाते हैं? ये जो जैनी लोग हैं, उन्हों उन्होंने ये दिल वाला मंदिर बनाया है। अब ये जो चैतन्य में होकर गए हैं, उनका ही तो ये जड़ यादगार है। आदि देव आदि देवी रोज रोज हम मुरली में सुनते हैं, बाबा भिन्न भिन्न शब्दों में भिन्न भिन्न प्रकार से आदि देव अर्थात बाप किस रथ में आते हैं, कैसे आते हैं, क्यों आते हैं, इन्हीं बातों को भिन्न भिन्न रूप से स्पष्ट करते जा रहे हैं। तो आज भी बाबा ने कहा है, देखो ये जो जड़ यादगार बना है, आदि देव और आदि देवी बैठे हैं और इस मंदिर में ऊपर में उसके छत पर स्वर्ग बना हुआ है। अब अगर जो इन्हों के भगत हैं उन्हों को अगर ये ज्ञान मिले तो वो इन बातों को अच्छी रीत से समझ सकते हैं। बरोबर नीचे राजयोग की शिक्षा ले रहे हैं, है ना, तपस्वी मूर्तें ये कोठरियां बनी हुई, तो बरोबर समझ सकते हैं कि ये नीचे राजयोग की शिक्षा ले रहे हैं, ऊपर में भी जो स्वर्ग के चित्र है, ऊपर में भी प्रवृत्ति मारे और नीचे भी प्रवृत्ति मारे।
कुंवारी कन्या, अधर कन्या का चित्र भी है, अधर कुमार और अधर कुमारी भी है। तो मंदिर में आदि देव ब्रह्मा भी बैठा है और बच्चे ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारियां भी बैठे हैं। बाबा कहते हैं अभी तुम बच्चे समझ गए हो, ब्रह्मा सरस्वती ही राधे कृष्ण बनते हैं, सरस्वती ब्रह्मा ही राधे कृष्ण बनते हैं। ब्रह्मा की आत्मा का बहुत जन्मों के अंत का जन्म है। ये बाप और बच्चों, ये मंदिर बाप और बच्चों का यादगार है। ऐसे तो नहीं हजार लाख चित्र कोई रखेंगे, मॉडल में तो थोड़े चित्र रखे जाते हैं। तो ये है जड़ और हमारा है ये चैतन्य दिल वाला मंदिर, जिन्होंने कल्प पहले भारत को स्वर्ग बनाया है, उन्हों का ही ये सारा यादगार है। जगतम्बा, जगत पिता और उनके बच्चे। मेजॉरिटी माताओं की होने के कारण ब्रह्मा कुमारियां नाम लिख दिया है। ये चैतन्य दिलवाला की बात। मंदिर में भी कुमारी कुंवारी कन्या और अधर देवी है। अंदर जाएंगे, दिलवाला मंदिर में अंदर जाएंगे तो हाथियों पर मेल्स के चित्र है। तो तुम बच्चे जैनियों को भी ये सब बातें समझा सकते हो। कोई बड़े को समझाने से छोटे खुद ही समझ जाते हैं, परंतु समझाने वाला भी बड़ा समझदार चाहिए। अभी हम दिल साफ बनते हैं, आत्मा से हम अवगुण निकाल रहे हैं। बाबा ने कहा है तुम्हारी मम्मा देखो जब भी किसको समझाती थी तो उनको तीर लग जाता था, क्योंकि उनमें सच्चाई और पवित्रता थी। थी भी कुमारी। मम्मा का नाम पहले आता है, पहले लक्ष्मी फिर नारायण। अभी बाप कहते हैं हम बच्चों को मम्मा से गुण धारण करो, अवगुणों को निकालते जाओ। नहीं निकालेंगे तो क्या होगा? पद भ्रष्ट हो जाएगा। सपूत बच्चों का काम है हर एक बात को अच्छी रीत से समझना।
तुम पहले तो बेसमझ थे, अब बाबा तुम्हें समझदार बनाते हैं। अज्ञान में बच्चे खराब होते हैं तो बाप का नाम ही बदनाम करते हैं। ये तो बेहद का बाप है। ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारियां कहला करके फिर ईश्वर बाप का नाम बदनाम करेंगे तो सोचो उनका क्या हाल होगा। ऐसा काम क्यों करना चाहिए जो पद भी भ्रष्ट हो और बहुतों का भी नुकसान हो। तो बाप ने समझाया है, दूर देश से आए देश पर आए, फिर बाप का परिचय, फिर रावण राज द्वापर से ही शुरू होता है। भक्ति भी द्वापर से शुरू होती है। इस समय तो सबकी है तमो प्रधान बुद्धि। अब सबकी जर्जरीभूत अवस्था है, क्योंकि ये तो अब है सारा सारी विश्व सारी सृष्टि अब बेहद का पुराना झार है। अब बेहद का ज्ञान कोई और तो दे नहीं सकते, बेहद का संन्यास भी कोई करा नहीं सकते हैं। वे तो हद का संन्यास करते हैं और कराते हैं। बेहद का बाप बेहद की सारी पुरानी दुनिया का संन्यास कराते हैं, आत्माओं को समझाते हैं। बेहद का बाप समझाते हैं, हे बच्चे ये पुरानी दुनिया है, तुम्हारे तो अब चौरासी जन्म पूरे हो हुए हैं। देखो सामने महाभारत लड़ाई खड़ी है, तो जरूर है विनाश होना ही है। इसलिए बेहद के बाप और बेहद के वर्षे को याद करो। बाबा कहते हैं, हे आत्माएं सुनते हो, हम आत्मा हैं, परमात्मा बाप हमको पढ़ाते हैं। जब तक ये पक्का निश्चय नहीं, गोया कुछ भी नहीं समझेंगे। तो पहले पहले ये निश्चय करे, हम आत्मा अविनाशी हैं, हम अशरीरी आत्मा शरीर में आकर प्रवेश करती है, नहीं तो भला ये सारी आदमशुमारी कैसे वृद्धि को पाएंगी।
जैसे आत्माएं परम धाम से आकर के शरीर में प्रवेश करती है, वैसे ही परम पिता परमात्मा भी इस शरीर में प्रवेश करके कहते हैं कि तुम हमारे बच्चे हो, तुम मुझ सागर के बच्चे जल करके खाक हो गए थे, अभी मैं आया हूँ तुमको पावन बनाकर फिर से वापस अपने घर ले जाने के लिए। फिर भी बाप को ही तरस पड़ता है। जो विकार में जास्ती जाते हैं उनको तो पतित भ्रष्टाचारी कहा जाता है। अब ये सारी दुनिया तो अब है ही विकारी, इसलिए ड्रामा प्लान अनुसार बाप कह रहे हैं ये सारी दुनिया है विकारी पतित, इसलिए ड्रामा प्लान अनुसार मैं इस रावण के देश में ही आया हूँ। पांच हजार वर्ष पहले भी आया था, हर कल्प आता हूँ और हर कल्प आता ही रहूंगा। फिर संग, ये संगम युगी, ये संगम युग में आता हूँ बच्चों को मुक्ति और जीवन मुक्ति देने के लिए ही आता हूँ। सत्युग में है जीवन मुक्ति, बाकी तो सब मुक्ति में रहते हैं। तो भी देखो इतनी सब जो आत्माएं हैं उनको कौन ले जाएगा? सृष्टि पर इतनी आत्माएं, बाप ने तो हमें नॉलेज दे करके बना लिया, बाकी इतनी सब आत्माओं को कौन ले जाएंगे? बाप को ही तो लिबरेटर और गाइड कहा जाता है। वही बाप ही आकर के इस रावण से छुड़ाते हैं। बाप कहते हैं बच्चे अभी तुमको भक्ति आदि की से कोई काम नहीं है, अभी तो ये भक्ति खत्म होनी है। सतयुग में तो ये कुछ भी होता नहीं, कलयुग में है ये सारा भक्ति मारेंगे। अब भक्ति मुरादाबाद हो, ज्ञान जिंदाबाद हो रहा है। ये बाप ही आकर के भक्तों को भक्ति का फल देते हैं। बाप कहते हैं बच्चे तुम ही तो पूजते, तुम ही पूज से पुजारी बनते हो।
बाबा कोई और तुम्हें तकलीफ नहीं देते हैं। देखो दिल वाला मंदिर में बरोबर चित्र ठीक रखे हुए हैं ना, वहां जाकर के देखो तो कैसे सब बच्चे योग में बैठे हैं। उन्हों देखा है ना सभी ने दिलवाला मंदिर? है कोई ऐसा जिसने दिलवाला मंदिर न देखा हो? हाथ उठाना। जो आज पहली बार आए होंगे उन्होंने नहीं देखा होगा, थोड़े दो चार ही हैं। बाबा कहते हैं देखो दिलवाला मंदिर में चित्र है, बरोबर बच्चे ऐसे ही योग में ठीक बैठे हैं। उन्हों इन सब बच्चों को शिक्षा देने वाला कौन है? परम पिता परमात्मा, उनका भी चित्र है। बाबा मंदिर का भी इसमें इकट्ठा इकट्ठा वर्णन है। शिव बाबा ब्रह्मा के द्वारा सत्य की स्थापना करा रहे हैं। यहाँ भी चित्र में देखो जो अभी अपने बने हुए हैं, झाड़ के नीचे तपस्या कर रहे हैं। ब्रह्मा सरस्वती की भी माँ हो गई।